तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो उत्तराखंड शिक्षक भर्ती की आज हम बात करने वाले हैं, जिसमें lt प्रवक्ता भर्ती के विषय में जो है वो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। शिक्षक भर्ती में जो है वो बहुत बड़ी बाधा जो है वो सामने आ रही है और ये देखने को मिल रहा है कुछ जो न्यूज़ है या खबरें हैं जो ये चीज़ों पे हमारे ध्यान आकर्षित करती हैं, जिसके ऊपर आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं और क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं आने वाली भर्तियों में, उसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो देखिए, ये आज की न्यूज़ है कि शिक्षा विभाग में तीन हज़ार से ज़्यादा, तीन हज़ार या तीन हज़ार से ज़्यादा पदोन्नतियों पर लगेगा ब्रेक। यानी अब जो प्रमोशन हो रहे थे तो प्रमोशन को रोक दिया जा रहा है। बोला क्या गया है, ये देहरादून से न्यूज़ है। न्यूज़ में ये बोला गया है कि सरकारी स्कूलों के तीन हज़ार से ज़्यादा हेडमास्टर, प्रवक्ता और lt कैडर शिक्षकों का प्रमोशन के लिए अब इंतज़ार करना पड़ेगा। तदर्थ विनियमित शिक्षकों की सीनियरिटी के विवाद में लोक सेवा अभिकरण के ताज़ा फैसले की वजह से प्रमोशन की प्रक्रिया को रोका जा रहा है, यानी उसको अभी रोक दिया गया है। वर्तमान में जो है वो तेईस सौ पदों पर, तेईस सौ से ज़्यादा lt के शिक्षकों, lt शिक्षकों के जो पद थे उसके प्रवक्ता कैडर में प्रमोशन होना था, मतलब ट्वेंटी थ्री हंड्रेड प्लस ही थे वो। हेडमास्टर व प्रधानाचार्य के भी इस वक्त करीब 800 पद जो हैं वो खाली हैं। अभिकरण के आदेश के अनुसार तीन माह में सरकार को सीनियरिटी विवाद हल करना है, तब तक प्रमोशन की प्रक्रिया शुरू नहीं की जा सकती। यानी तीन महीने तक तो उन्होंने बोल दिया कि तीन महीने तक तो ये होगा ही नहीं, और उसके बाद भी अभी ऐसा नहीं है कि तीन महीने के बाद एकदम से प्रमोशन वो स्टार्ट कर देंगे, ऐसा भी नहीं है। तो इसके लिए काफ़ी वेट करना पड़ सकता है और ऐसा हो सकता है कि ये सालों तक खींच जाए, ठीक है। उसके बाद बोला गया है, राजकीय शिक्षक संघर्ष समिति के अध्यक्ष ओपी कोटनाला का कहना है कि तदर्थ शिक्षकों का विनियमितीकरण तिथि से सीनियरिटी देने के फैसले के खिलाफ रिव्यू दाखिल जो है वो करने, करने जा रहे हैं, यानी वो करेंगे। तो इन्हों ये तो चलो बात की बात होगी। तो सीधी सी बात यह है कि ये मामला बहुत ज़्यादा खींचने वाला है और आप अब ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि आने वाली जो वैकेंसीज़ है उसमें कितनी ज़्यादा देरी हो सकती हैं। lt की अगर हम बात करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा देरी हो सकती है। अभी इसकी अगर हम बात करें, यही इसका ही डीवी रुक रखा है, आपको पता होगा, है ना। तो इसमें ही बहुत ज़्यादा देरी उन्होंने कर दी है और इसको बहुत ज़्यादा लटका रखा है। तो मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि इसके ऊपर आवाज़ उठाई जाए और कमेंट में ये ज़रूर बताया जाए, अगर किसी की कोई भी मतलब क्वायरी है, किसी को कुछ कहना है तो कमेंट में ज़रूर लिखकर हमारे को ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।